भक्तों, जय श्री राम। आपका हमारे Prabhu Darshan Kare चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों, आज हम अधिक मास की अमावस्या के बारे में कुछ खास जानकारी देंगे। अधिक मास यानी कि पुरुषोत्तम मास में आने वाली अमावस्या को कई परेशानियों और दुखों के निवारण का भी माना जाता है। आमतौर पर देखा जाए तो अमावस्या को किसी भी अच्छे कार्य, शुभ दिन नहीं माना जाता है, लेकिन अगर हम आध्यात्मिक तौर पर देखें तो अमावस्या का खास महत्व होता है। पुराणों में कहा गया है कि अपने पूर्वजों को याद कर कर पूजा करने और गरीबों को दान देने से मनुष्य के पापों का नाश होता है। कई श्रद्धालु अमावस्या के दिन पवित्र जल में स्नान कर उपवास भी रखते हैं। पुरुषोत्तम मास में आने वाली अमावस्या को कई परेशानियों और दुखों के निवारण का दिन माना जाता है। इस दिन किए जाने वाले खास उपाय जातक के जीवन को आसान बना देते हैं। माना जाता है कि पुरुषोत्तम मास के इस अमावस्या को यदि कोई व्यक्ति करे तो गोदान देता है तो उसके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती है। अमावस्या के दिन पितरों को जल देने से उन्हें तृप्ति मिलती है। इसके साथ ही इस दिन यदि आप सूर्य नारायण को जल देते हैं तो उससे भी पितृ प्रसन्न होते हैं। यही नहीं, सूर्य देव को जल देने से आपके घर से दरिद्रता भी दूर होती है। इस दिन वस्त्रदान, गुड़, अन्न, घी कुछ भी आप जरूरतमंदों को दान अवश्य करें। इसके अलावा भूख और शारीरिक कष्ट को दूर करने के लिए इस दिन महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। गरीबों को भोजन देना और भोजन कराने वाले जातक को कभी भी शारीरिक परेशानी नहीं होती है। अमावस्या के दिन चींटियों का भी एक खास महत्व होता है। इस दिन यदि इन्हें मीठा आटा खिलाया जाए या चीनी मिलाकर आटा खिलाएं तो सारे पाप खत्म हो जाते हैं और राहु से संबंधित परेशानियां भी दूर होती है। अधिक मास की अमावस्या के दिन शाम को घर के ही ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं। यदि आपको धन से संबंधी कोई भी परेशानी है तो इस दिए में आप थोड़ी सी केसर भी डाल दें। यह माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा उपाय होता है। अधिक मास की अमावस्या के दिन सुबह जल्दी उठ जाएं और स्नान आदि करने के बाद भगवान जी का पाठ करें। हनुमान जी का पाठ सबसे अच्छा होता है और उन्हें लड्डू का भोग लगाएं। यदि आप पाठ नहीं कर पा रहे हैं तो हनुमान जी के मंत्रों का जाप भी आप कर सकते हैं। आप हनुमान जी के सामने चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाएं। ऐसा करने से आपके सारे संकट कटेंगे। इस दिन शनिदेव को तेल का दान अवश्य करें। साथ में आप काली उड़द और लोहे का दान भी आप कर सकते हैं। घर पर तो आप पूजा करते ही हैं, लेकिन आप अगर मंदिर जाएं और अन्न का दान करते हैं तो इसका बहुत बड़ा पुण्य फल माना जाता है, क्योंकि अन्नदान सबसे बड़ा दान है। तो दोस्तों, ये था अधिक मास की अमावस्या पर खास जानकारी। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।
और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके।